मेरा बच्पन से सपना था अकेले ट्रावल करने का लेकिन जब मैं बड़ा हुआ थोड़े पैसे कम आये तो सबसे पहला सवाल था कि कहा आखिर जाओ तो कहा जाओ गोआ हाँ यही सबसे पहले दिमाग में आया इसलिए मैं बैक पैक करके सीधा निकल गया गोआ के लिए लेकिन क्या यह सच में मेरा एक सोलो ट्रिप था अपता नहीं अब देखो मेरी फ्लाइट को लैंड होते होते रात हो जाता है एंड डूड जिस पार्ट में मेरा रिजॉर्ट था न वो लेजिट जंगलों के बीच में था मुझे जंगलों के बीच से होकर अपना रिजॉर्ट पहुचना पड़ता है लेकिन रिजॉर्ट को देखकर बिल्कुल भी डिसपॉइंट नहीं हुआ मैं रुका था ग्रैंट वाटिका रिजॉर्ट में और यहां की वाइव उफ ऐसा लग रहा था कि हम नेचर के पैरडाइस में आ चुके हो वैसे मैंने गोवा में बहुत सारी पिचर्स लिए है जो तुम्हें मेरे इंस्टर्गाम में देखने को मिल जाएगा अगर इंटरिस्टेड लो तो फॉलो कर सकते हो एंड कुछ पिचर्स तो अप्लोड होनी भी बाकी है लिंक डिस्क्रिप्शन में है खैर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है स्वेमिंग पूल, ट्रीज, गार्डेन, ग्रीन ड्री और बहुत सारे प्यारे प्यारे छोटे छोटे चोटे चोटेजिस वो भी इतने बड़े एरिया में यहाँ पर रहने का मज़ा ही अलग था वैसे यहाँ पर हमारा स्टे फाइव डेस का था वैसे अगर आप लोग कभी भी गोवा आते हो ना तो आरंबोल के पास ही रुकना दिस इस दा बेस्ट प्लेस इन गोवा गोवा की असली वाइब्स तो यहीं आती है यहाँ के बीच भी सबसे ज़्यादा क्लीन है और एस्थेटिक है और ट्रस्ट में तुम एक दिन भी बोर नहीं होगे गोवा के बाकी सारे जगा बहुत ज़्यादा पॉपूलिटेड हो चुके है बहुत ज़्यादा सिटी टाइप हो चुका है तो वहाँ पे तुम्हें वह वाइब नहीं मिलेगी और तुम मुझे इस क्लिप में देखी पा रहे होगे कि मैं कितना ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और अलग-अलग पेड दिखा रहा हूँ वैसे इस रिजॉर्ट में कॉफी सॉप प्राइवेट रिस्टोरेंट और एक छोटा सा जिम भी था जो कि सेच बोलू तो उतना यूजेबल नहीं लगा और फिर यहाँ पे है यह विल जिसका मुझे नहीं पता यहाँ पे क्या काम है लेकिन काफी प्यारा सा एस्थेटिक सा लग रहा है और यहाँ पे फिर से कुछ पेड़ पौद है इसके बाद मैंने सोचा कि तुम सबको मेरे कॉटेज का इंटीरियर भी दिखा दू लेकिन फिर याद आया कि मैंने पूरे कपड़े परोस रखे हैं इसके बाद मैं सुभा 9 बजे उठकर अफो काफे जाता हूँ जो की पास में ही था और यहाँ के खाने काफे टेस्टी और ऑथेंटिक थे मैं बेस्ट नहीं बोलूँगा क्योंकि यहाँ पर हमने धोसा ट्राइ करा और उसके साथ जो नारियल टमाटर के चटनी थे और जो सामबर था वो काफी हिल्दी वे से उन्होंने वहीं पर बनाया था इसके बाद हम आरंबोल बीच जाते हैं जो की पास में ही था और इसके बाद मैं बहुत सारे गोगा के पॉपिलर बीचेस भी जाता हूँ लेकिन ट्रस्ट मी वो सारे इसके सामने थोड़े फीके लगते है और इसका में रीजन है पॉल्यूशन और लोगों की भीड़ इसके बाद हम चीकी मंकी के पास बैठते हैं और कड़ाई पनीर और नान ट्राई करते हैं इसके बाद हम यहीं पर बैठ कर पूरा साम एंजओाय करते हैं पूरी रात एंजओाय करते हैं And काफी लेट नाइट होने के बाद हम वापस अपने रिजॉर्ट जाते हैं और तुम देखी सकते हो रात को यहां पर जो सीसाइड रेस्टूरेंट्स है ना वो कितने प्यारे लगते हैं देखो आगे व्लॉग में और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़े हैं लेकिन उससे पहले as a CBSE student आप चाहते होंगे ना कि आपको ऐसा कुछ magical चीज़ मिल जाए जिससे आपका grade इंप्रूव हो जाए या फिर आप अपनी exam में टॉप मार सकें और देखो इंग्लिस में तो 100 नमर कहीं नहीं गए मैं हो ना मैं दिलवा दूँगा लेकिन बाकी subjects का क्या इसलिए unacademy लाया है early bird deal जिसमें आपको 30% off मिलेगा आपके सारे CBSE courses के लिए 4 class 8-12 यहाँ पर top educators सारे subjects बिलकुल fun way से समझाएंगे जैसे की math, science, sst वगेरा वगेरा सिर्फ आपको इस code को use करना है और आपको 30% off मिल जाएगा CBSE plus और iconic courses में link description में given है इसलिए जल्दी से जाओ क्योंकि यह offer बस limited time के लिए ही available है और जल्दी ही यह offer expire भी कर जाएगा अब vlog को continue करते हैं फिर हम next day जाते हैं cafe मिलेगा and trust me guys exaggerate करके नहीं बोलूँगा गोआ के best and affordable food में यहीं से खाया हूँ एक बार खाने के बाद last के चार डेज में यहीं से भी एफ किया था fruit chart cold coffee और यहां का मेरा favorite पनीर पराठा क्योंकि ऐसा पनीर पराठा मैंने पूरे इंडिया में और कहीं नहीं खाया है और साथी साथ यहां के हॉमलेट भी यमी थे इसके बाद मैं अपने resort जाकर यह सारी हरकते करता हूँ बस इतनी confidence चाहिए ना body है न सकल लेकिन कपड़े तो ऐसे खोल रहा हूँ जैसे कि रितिक रॉसन से कम नहीं और बस यहीं नहीं swimming pool के अंदर sunglasses लगाकर अपने आपको किसी Hollywood hero से कम नहीं समझ रहा मैं और देखो तार ना आता हो या ना हो लेकिन भक्चोद ही पूरी करनी है हाँ मैं ही तो टॉम क्रूज की चटी ओलाद इसके बाद हम दुबारा से बीच जाते हैं और वहाँ पर जाके हम रसिन लंच करते हैं और यहीं पर काफी देट टाइम पास करने के बाद वापस से जाते हैं काफे मिलेगा डिनर करने के लिए और रात में यह कैफे कुछ ऐसे दिखता है काफी एस्थेटिक है और खाना तो यहां की टेस्टी है ही मैंने तुमें अल्रडी बता रखा है अब देखो गोवा है तो मडबात तो लेंगे ही न तो इसलिए मैं आरंबोल के एक लोकेशन पर पहांसता हूँ जहां पर यह सर्विस एवलेबल है तो करीब 2000 पर परसन देने के बाद हमें बोला जाता है कि हम अपने खुद के कपड़े उतार ले और उनके दिये गए disposable undergarments को पहन ले अफकॉस safety और cleanness purpose के लिए हमें यहाँ पर changing room और bathing room भी दिया जाता है जहां पर हम कपड़े खोलते हैं नहाते हैं उनके disposable कपड़े पहनते हैं और फिर must बैट कर और सो कर उनका मडबात लेते हैं एक बार ट्राइ करने के लिए यह experience काफी अच्छा था इसके बाद हम आरंबोल के सबसे popular cafe जाते हैं that is dreams of garden डूड यह इतना ज्यादा beautiful था ना मतलब पूछो मत फिर यहाँ पर हमने कुत्ते बिल्ली के लड़ाई देखी यह देखो एक बिल्ली उपर यह बीच में यह डॉगी और यह एक बिल्ली नीचे यह लोग पता दिया आपस में लड़ रहे थे और यह रहाँ menu यहां से हम दो drinks order करते हैं और थोड़ा सा rest करते हैं और उसके बाद यहां से निकल लेते हैं अब देखो तुम लोग क्लिप देखके तो समयची रहे होगे कि यह काफे कितना ज्यादा खूबसूरत है ऐसा लगता है कि तुम एक तुम नीचर की बीच में बैट कर खा रहे हो लेकिन देखो आज का व्लॉग हम यही तक रखते हैं इसके बाद हमने गोवा में और भी बहुत चारी अक्टिविटीज करी है वो तुमें सेकेंड पार्ट में देखने को मिल जाएगा अगर इस वीडियो में 1K लाइक्स भी हो जाते हैं तो भी मैं इस वीडियो का सेकेंड पार्ट ड्रॉप कर दूँगा उस पार्ट में मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा जो वाटर स्पोर्स मैंने करा जो स्कूबा डाइविंग मैंने करा और जो प्रस्टनल यॉट मैंने बुक करा था कुछ घंटों के लिए मेरे experience का ऐसा था उस पार्ट में तुमें देखने को मिल जाएगा तब तक के लिए बाई बाई